नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Shiksha Academy में। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में है सामान्य ज्ञान के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है या किस नदी का उद्गम होता है? तो दोस्तों, इस तिब्बत मानसरोवर झील से तीन नदियों का उद्गम होता है। कौन कौन सी? पहली है एक सिंधु, दूसरी सतलुज और तीसरी है ब्रह्मपुत्र नदी। यह तीनों नदी का मानसरोवर से उद्गम होता है। इसके बाद अगला प्रश्न, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो दोस्तों, इसका आंसर है ब्रह्मपुत्र नदी, जो कि असम राज्य में पड़ता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो दोस्तों, इसका आंसर है वह कहलाती है देशांतर रेखा। क्या कहलाती है? देशांतर रेखा कहलाती है। चलते हैं इसके बाद अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, खैबर दर्रे से कौन से दो देश जुड़े होते हैं या जुड़े हैं खैबर दर्रे से? तो दोस्तों, खैबर दर्रे से अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों देश जुड़े हुए हैं, यानी कि इन दोनों देशों के बीच में खैबर दर्रा स्थित है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो दोस्तों, इसका आंसर है कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का बिहार का शोक। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? उड़ीसा का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो इसका आंसर दोस्तों महानदी को कहा जाता है उड़ी, उड़ीसा का शोक। इसके बाद अगला प्रश्न, कोचीन का जुड़वा नगर या शहर कौन सा है? कोचीन का जुड़वा शहर नगर या कौन सा है? तो इसका आंसर है एर्नाकुलम। एर्नाकुलम शहर है जो कि कोचीन का जुड़वा शहर है। इसके बाद अगला प्रश्न, पृथ्वी की अनुमानित आयु निम्न में से कितनी वर्ष है? कितनी वर्ष है पृथ्वी की अनुमानित आयु? तो इसका आंसर दोस्तों लगभग 400 करोड़ वर्ष, लगभग 400 करोड़ वर्ष है पृथ्वी की आयु। इसके बाद अगला प्रश्न, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत कोटोपैक्सी कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है दोस्तों फिलीपींस देश में स्थित है। कहाँ पर? फिलीपींस देश में स्थित है। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सारी कल्चर्स किसके उत्पादन से संबंधित है? सारी कल्चर किसके उत्पादन से संबंधित है? तो इसका आंसर है दोस्तों यह है रेशम के उत्पादन से संबंधित है, रेशम के उत्पादन से। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो इसका आंसर है दोस्तों आरावली पर्वतमाला, यह सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है। इसके बाद चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, ओमकारेश्वर जल विद्युत संयंत्र से ऊर्जा उत्पन्न होती है या कितनी ऊर्जा उत्पन्न होती है? तो इसका आंसर दोस्तों 520 मेगावाट ऊर्जा उत्पन्न होती है ओमकारेश्वर जल विद्युत संयंत्र से। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, तुलबुल परियोजना किस नदी पर बनी हुई है या किस नदी से संबंधित है? तुलबुल परियोजना, तो इसका आंसर है यह झेलम नदी से संबंधित है या झेलम नदी पर बनी हुई है जम्मू कश्मीर राज्य में। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न, सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया था? सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत में किस भाषा में किया गया था? तो इसका आंसर है दोस्तों ग्रीक भाषा में किया गया था या ग्रीक वालों ने किया था इंडिया का प्रयोग, इस इंडिया शब्द का प्रयोग किया था। इसके बाद चलते अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है? प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर दोस्तों ज्वालामुखी को कहा जाता है, पृथ्वी का पृथ्वी का सुरक्षा वाल्व। दोस्तों ज्वालामुखी को इसलिए कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी के अंदर जो भी गैस अधिक मात्रा में बनती है वो ज्वालामुखी के प्र-, ज्वालामुखी के द्वारा बाहर निकल आती हैं। यदि गैस बाहर नहीं निकलती तो पृथ्वी फटने की संभावना अधिक हो जाएगी, तो इसलिए ज्वालामुखी को पृथ्वी की सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? वन अनुसंधान संस्थान स्थित है देहरादून में, यह देहरादून में स्थित है। इसके बाद अगला प्रश्न, ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो इसका आंसर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया देश है। इसके बाद अगला प्रश्न, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का नाम क्या है? तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तटीय प्रदेश, तटीय इलाकों का क्या नाम है या तट का क्या नाम है? तो इसका आंसर दोस्तों कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। तमिलनाडु का समुद्री क्षेत्र और आंध्र प्रदेश का समुद्री क्षेत्र कोरोमंडल के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न, वायुमंडल में सबसे अधिक किस गैस का प्रतिशत है? वायुमंडल में सर्वाधिक किस गैस का प्रतिशत है? तो इसका आंसर दोस्तों यह है नाइट्रोजन का है। नाइट्रोजन सर्वाधिक पाई जाती है अपने वायुमंडल में।
इसके बाद इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, सन 1902 में भारत की सबसे पहली जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? निम्न में से कहाँ स्थापित की गई थी? सन 1902 में भारत की सबसे पहली जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थापित की गई थी? दोस्तों यह शिव समुद्रम में स्थापित की गई थी और यह शिव समुद्रम परियोजना के नाम से ही जानी जाती है। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।